Hi everyone welcome back to my channel I hope आप सब अच्छे ही होंगे। भगवान करे आप सब अच्छे ही हों। आप देख सकते हैं मेरी वाइफ यहाँ पे गाजर किस कर रही है। आज बना रही है गाजर का हलवा। मेरे ऐसे चटोरे आदमी ने इससे बेस्ट गाजर का हलवा आज तक नहीं खाया। मेरी वाइफ है इसलिए ऐसी बात नहीं कि मैं तारीफ़ कर रहा हूँ। मैं लगभग गाजर का हलवा बहुत ज़्यादा पसंद है तो मैं सब जगह घूम घूम के खाया हूँ। मोस्टली लोग चाहे बाहर खाएँ अपन ना तो उसको कच्चा रखते हैं। ऊपर से खोआ डाल देते हैं और खोए का टेस्ट आता है, लेकिन कच्चा रखते हैं ताकि पकेगा तो सिकुड़ कम हो जाता है वो। तो कम ना होकर उसको पकाते ही नहीं अच्छे से। तो मेरी वाइफ पूरा पका के बना कर बनाती है। जब बन जाएगा तो आपको ज़रूर दिखाऊँगा, उसका तो रेसिपी भी दिखा दूँगा। और नहीं, इसका फेस ऐसा नहीं है, इस समय ये भूताड़न बनी हुई है।
और मेरा फेस ऐसा नहीं दिखता है। पिल ऑफ़ लगाया है मैंने।
पिल ऑफ़ लगाया, लगाई नहीं है, बोलने से लगाई है, क्योंकि मेकअप का सामान ये भी खरीदती है। हर नारी जाति का जन्म से अधिकार है मेकअप का सामान खरीदना, लेकिन इस्तेमाल नहीं करती है। अब इसको आज दिखाया हूँ, निकाल के एक्सपायर हो जाएगा। तब इसके अंदर का जागा कहने आज मैं जल्दी खत्म करूँगा, सामान लगा, लगा के पैसे खराब नहीं होने चाहिए। तो फिर करते हैं आज के दिन की बाकी शुरुआत। बाकी हाँ एक विशेष बात वैलेंटाइन डे अपनी जगह है। पुलवामा अटैक आज ही के दिन हुआ था। आज ही के दिन हमारे बहुत सारे सैनिक भाई नहीं रहे थे। भगवान उनको शांति दे, उनके परिवार वालों को हिम्मत दे, क्योंकि किसी की कोई भी खुशी मेरे सैनिक भाई की दुख से बड़ा नहीं हो सकता। उनके जाने से बड़ा मुझे कोई मतलब मेरे को जब भी फोर्टीन फैब आता है ना तो मेरे को पहले वो याद आता है। पहले मेरे को भी याद आता था कि फोर्टीन फैब है वैलेंटाइन डे है, लेकिन अब ऐसा है कि जब भी याद आता है ना तो साथ ही साथ पहले वो भी याद आता है। वो घटना मतलब मैं कभी, मैं क्या कभी कोई भूल ही नहीं सकता हमारे देश का कोई भी। तो भगवान उनके लिए हम प्रे करेंगे कि उनके परिवार को जनहानि का तो कोई भुगतान नहीं कर सकता, इस दुनिया की कोई ताकत नहीं कर सकती, लेकिन भगवान उनको इतनी ताकत दे कि इस बुरे वक्त से मतलब वो अपने आप को रिकवर करें। और यादों में तो खैर वो ज़िंदा रहेंगे ही हमेशा, लेकिन भगवान उनको हिम्मत प्रदान करें। तब तक के लिए फिर जय हिंद।
और आज सभी इंडियंस के लिए मातृ पितृ दिवस भी है तो सभी मम्मी जी पापा जी को हैप्पी मम्मी पापा डे।
मातृ पितृ दिवस है तो सभी सभी माताओं पिताओं को मातृ पितृ दिवस की मेरे तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं।
चरण स्पर्श।
चरण स्पर्श माता पिताओं के लिए एक दिन नहीं, पूरा साल माता पिताओं का है। रिस्पेक्ट करें, उनका ध्यान रखें और ढेर सारा प्यार दें, क्योंकि बुढ़ापे में माँ बाप को थोड़ा सा टाइम जरूर दो, चाहे रोज़ दस मिनट का टाइम दो। मेरे नहीं हैं तो मैं नहीं दे सकता, लेकिन जिनके भी हैं, जीवन का सिर्फ रोज़ दस मिनट उनके पास बैठ के उनसे बात कर लोगे ना, उनके लिए वही बहुत होता है।
और जिनके पास जा सकते हैं, जा नहीं पा रहे।
जिनके पास मैं जा सकता हूँ, मैं जा नहीं सकता क्योंकि वो एमपी में रहते हैं और मैं दिल्ली में हूँ। तो ठीक है, वो बातें बाद में करेंगे, तब तक के फिर अभी जय श्री राम।
तो ये देखिए हमारा जानदार, शानदार, टेस्टी टेस्टी गाजर का हलवा बन के रेडी है। वैसे भी लोग बड़े बुज़ुर्गों ने कहा है कि गाजर के हलवे को बेटा कभी ज़्यादा इंतज़ार नहीं कराना चाहिए, तो बिल्कुल इस पर टूट पड़ते हैं, बिल्कुल पूरी प्लेट हम ही खाएंगे, मैं नहीं खाऊंगा। इसकी आपको रेसिपी अगर देखना चाहते हैं तो मेरे वाइफ के चैनल व्लॉग्स विद पम्मी में आप इसकी रेसिपी देख सकते हैं। डेफिनेटली ये बहुत टेस्टी है, ये बस खा के देखिए, खाते रह जाएंगे। ये हम बाहर निकल चुके हैं घर से। ये एक रास्ते का एक व्यू है, फ्लाईओवर के ऊपर से बनाया हूँ मैं। बेसिकली एक फ़ोन आ गया था तो मैं रुका था। हम सबसे पहले जाएंगे kilkaribheravbabamandir और उसके बाद जाएंगे हम मरघट वाले बजरंगबली के मंदिर, जिसको जमुना बाज़ार का मंदिर भी कहते हैं, मरघट वाले बाबा का मंदिर भी कहते हैं, बजरंगबली का प्राचीन काल मंदिर भी कहते हैं, बहुत सारे नाम हैं। तो दोस्तों ये हम आ गए हैं पांडवकालीन या प्राचीन श्री kilkaribheravbabamandir, जो दिल्ली के प्रगति मैदान के पास स्थित है। यहाँ मेरी बहुत ही मानता है। ये पांडवकालीन मंदिर है। इसकी सारी बहुत सारी कहानियाँ हैं, वो बातें बताऊंगा। मैं और मेरा परिवार पहले दर्शन करते हैं। ये मेरे लाल को अगर थोड़ी देर भी इसकी कोई पिक क्लिक ना करूँ या शूट ना करूँ इसका, तो ये तो अजीब सा लगने लगता है। तो वो थोड़ा थोड़ा देर में ज़रूरी है उसके लिए। अब हम दोनों बाप बेटे चलते हैं, अपने शूज़ जूता घर में बोलते हैं जिसको, वहाँ पे दे देते हैं। यहाँ पे सेवादार रहते हैं। तो बस यहाँ पे मेरा लाल अपने जूते उतारेगा, मैं अपने जूते रखूँगा और उसके बाद हम आगे के लिए चलते हैं। बस अब मैं प्रसाद लेने के लिए जा रहा हूँ। हाथ वगैरह धो चुके हैं अब। अब सबसे पहले हम प्रसाद लेते हैं। मिठाई हम यहाँ से ले रहे हैं, बाकी दूसरा प्रसाद तो मैं बाहर से ही ले चुका था। जय भैरव बाबा, गलती माफ़ करना मालिक। जय श्री राम, जय बजरंगबली, जय हो मेरी मैया की। जय भैरव बाबा। ये जो आप सामने देख रहे हैं ये श्री kilkaribheravbaba जी की प्रतिमा है। इसके जस्ट बाजू में ये भीम जी हैं, इन्होंने इनको काशी से लेके आए थे और इनके बाजू में बजरंगबली की भी प्रतिमा। क्यों कालिया साहब चले मंदिर दर्शन करने?
हाँ जी।
तो, तो कचौड़ी खाने मन बेटा हम दर्शन करने आते हैं। बेटा हम दर्शन करने आते हैं कचौड़ी खाने आते हैं।
दर्शन करने और सबसे पहले कचौड़ी।
दर्शन करने इसके साथ में ही काली मैया का मंदिर है, हम वहाँ जा रहे हैं। ये बेटा मेरे को चलने की, मेरे ऐसे चलने की कोशिश करता है। जय काली मैया, ये काली मैया की की मूर्त है। अब यहाँ से हम निकल चुके हैं बस अड्डे वाले बजरंगबली के मंदिर की ओर। ये रिंग रोड से निकले हुए हैं हम। ये आप सामने देख रहे हैं लाल किले का बैक साइड का एरिया है ये। ये पीछे वाला एरिया है। कभी किसी समय में यहाँ पे चोर बाज़ार भी लगा करता था। ये पूरा लाल किले का बैक साइड का एरिया देख रहे हैं आप सामने जो देख रहे हैं अपनी स्क्रीन पे। और बस अब ये इस रास्ते को पार करके अभी यहाँ पे एक रेलवे ब्रिज भी आएगा बहुत पुराने पुराने समय का, ये जो आप सामने देख रहे हैं। ये बहुत प्यारा व्यू है यहाँ से। अब ये बिल्कुल जो सामने ये है, बस ये किला ख़त्म होने वाला है यहाँ पे। ये किला ख़त्म हुआ, यह भी किला ही चल रहा है थोड़ा सा बस। ये किला ख़त्म और अब हम अपनी डेस्टिनेशन पे पहुँचने वाले हैं। और जो अब आप देखेंगे ये फ्लाई ओवर है, ये बाजू में वहीं पे, ये भी बहुत पहले का बना हुआ है। मतलब तो बस ये ख़त्म। और जब कुछ सामने दिख रहा है दूर मेरे बजरंगी का मंदिर, ये पांडवकालीन मंदिर है। इसकी भी बहुत सारी कहानियाँ हैं, वो भी आपको कभी बताऊंगा ज़रूर। तो बस अब हम मंदिर पहुंच गए हैं। अब पहले बाइक करेंगे पार्क और फिर हम चलेंगे मंदिर। ये अब आ गए हम बाइक पार्किंग में। अब पहले यहाँ तुरंत बाइक खड़ी करते हैं, फिर चलते हैं अंदर। तो आप सामने देख रहे हैं ये बजरंगबली के मंदिर का मेन एंट्रेंस है। मंगलवार को ये वाला एंट्रेंस खोल दिया जाता है, बाकी दिन वो एंट्रेंस खुले रहता, दूसरा एंट्रेंस खुला रहता है। ये जो आगे देख रहे हैं आप, एक्चुअली यहाँ पे मोबाइल ऑपरेट करना अलाउ नहीं, आप कोई भी पिक नहीं ले सकते, कुछ नहीं कर सकते। तो वो इसलिए मैं अंदर का कुछ नहीं दिखा पाऊँगा आपको। नेट से ही मैं भी पिक निकाल के आपको लगा दूंगा यहाँ पे, मैं उसके लिए कुछ नहीं कर सकता, माफ़ी चाहूँगा। तो मैं दर्शन कर लेता हूँ पहले। हमने दर्शन कर लिए हैं। अब दर्शन करने के बाद हम सीधा आ जाते हैं कचौड़ी खाने। ये है हमारे दिल्ली की बहुत फेमस कचौड़ी और आलू की सब्ज़ी। इस आलू की सब्ज़ी में बहुत कुछ चटनी, अमचूर बहुत कुछ डाल के देते हैं। बड़ा ही प्यारा टेस्ट आता है यार। कभी भी अगर दिल्ली आओ आप तो यहाँ जाइए, यहाँ पे राम कचौड़ी और एक दो कचौड़ी की दुकानें हैं और भीड़ देख के समझ जाओगे कहाँ खाना चाहिए। बहुत ही टेस्टी है, ज़रूर टेस्ट ट्राई कीजिएगा।
हेलो एवरीवन,
जैसा कि आप जानते हैं कि कल हम लोग बाहर गए हुए थे, वैलेंटाइन डे था, तो रात को हम इतना लेट आए कि हम कुछ भी शूट नहीं कर पाए, हम कुछ भी नहीं कर पाए, बहुत ज़्यादा देर हो गई थी हम लोगों को। तो चौदह तारीख के ब्लॉग का एंड हम आज पंद्रह तारीख को कर रहे हैं। जस्ट बिकॉज ऑफ इतनी लेट आके एडिटिंग करना वो पॉसिबल नहीं था। आ, बाकी आप लोगों ने मेरे वाइफ के चैनल में देखा होगा कि हम हमारी दो फेवरेट जगह हैं, एक भैरव बाबा का मंदिर, एक बस अड्डे बजरंगबली बाबा बजरंगबली का मंदिर मरघट वाले, दिल्ली वाले दोनों जगह को अच्छे से जानते हैं। तो हम वहीं पे गए हुए थे। तो उसका पूरा क्लिप आपको वाइफ के चैनल में नहीं दिखाऊंगा, एक समरी दिखा दूंगा। मेरे में आपको मैं पूरा टूर करा दूंगा वहाँ का, आप देख सकते हैं, जिन्होंने नहीं देखा उनके लिए दोबारा। और वो ऐसी जगह है कि वो तो बार बार देखो जी।
मेरे चैनल पे तो पहले भी मतलब व्लॉग्स में डल चुका है।
हाँ सॉरी काट रहा हूँ। आप लोग कैसे हैं? आई होप आप सब खैरियत से हैं। सॉरी चाहूँगा, माफ़ी चाहूँगा कि मैं वो पूछ नहीं पाया, तो फिर सॉरी, अब स्टार्ट करें बात।
बस वही कि मेरे में तो डला ही हुआ है।
हाँ।
आपका आपके इसमें मतलब अभी अभी स्टार्ट किए हो।
हम्म।
स्टार्ट तो पहले किए थे लेकिन फिर बीच में टाइम नहीं मिल पा रहा था।
बीच में यार नहीं डाल नहीं टाइम मिल पाया, मैं नहीं डाल पा रहा था, आ, मतलब इन किन प्रकार वो छूट ही रहा था। तो अब से अब हम्म, आपकी सेवा में हाजिर हूँ मैं भी। और आज है पंद्रह और आज ली है मैंने छुट्टी, तो आज मैं घर पे हूँ। तो जो चौदह का था, जो चौदह को करना था, आज हम पंद्रह को करेंगे। एज यूजुअल मम्मी अच्छा अच्छा बनाएगी और हम अच्छा अच्छा खाएंगे।
तो सभी को कल तो हमने बाहर खा लिया था।
ये मेरा लाल बेचारा, आजा बेटी,
अब वो अपने मिनियन को सुलाने में बिज़ी है।
उसको अपने मिनियन से मतलब है।
अपने मिनियन को सुला रहा है वो।
हाँ वो रात में भी ऐसा होता है कि हमारे लिए जगह बचे ना बचे, मिनियन के लिए जगह रहना बहुत ज़रूरी है। और बस मेन बात ये थी, बाकी आपसे बातें ये करेंगे आप।
तो अब करते हैं इस व्लॉग का एंड। आपका व्लॉग है, आप एंड करो।
हम्म।
वो कंफ्यूज हो मुझे लगा मेरे में कर रहे हैं या अपने में एंड कर रहे हैं।
<coughs> मैं यार कन यार मैं कंफ्यूज होने लगा हूँ कि मैं किसके लिए एंड कर रहा हूँ। ओके, तो as usual first of all तीन लोगों को बोलना है कि सब्सक्राइब करें, और उनको आगे ये भी बोलना है कि वो तीन लोगों को बोले कि सब्सक्राइब करना है। तो सलमान सर के फ़ैन है, प्लीज़ बिल्कुल बोलना यार।
और सलमान सर के फ़ैन हो तो बिल्कुल बोलिए।
मेरे दोस्त जितने भी हैं, मेरे एमपी के, छत्तीसगढ़ के, दिल्ली के, मुंबई के,
पंजाब।
पंजाब के, यूपी के, हरियाणा के, कई स्टेट के, राजस्थान के, गुजरात गुजरात के, बहुत सारे दोस्त दोस्त हैं मेरे, बहुत स्टेट में दोस्त हैं।
क्योंकि बहुत स्टेट्स में रहे हैं तो दोस्त भी है।
तो प्लीज़ यार आप सपोर्ट कीजिए, आपके भाई को ज़रूरत है इस समय आपके सपोर्ट की। नया नया चैनल है आपके भाई का, और कुछ गलती हो तो थोड़ा बहुत यार चला लेना यार, एज यूजुअल आज तक चलाए हो तो आज भी चला लेना माता रानी का नाम लेके। तो फिर आज के चैनल ब्लॉग का करते हैं यहाँ पे एंड। कल मिलते हैं एक अच्छे से ब्लॉग के साथ अपने डेली रूटीन को दिखाते हुए। तब तक के लिए जय श्री राम, जय माता दी, रब राखा, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ महतारी, जय Shri Ram।
Love you all.
Love you all.
Love you all.
Take care.